वेलो वेल्कम बैक तो माई चैनल आज मैं आ गई हूं फिर से एक निव रीडिंग के साथ गाइस कैसे हैं आप सब आई हो कि आप सभी अच्छे हैं खुश है अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं तो आप सभी के लिए मैं आज एक रीडिंग कर रही हूं आज की रीडिं क्या है और साथ ही साथ आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है आने वारे साथ दिनों के अंदर अंदर ठीक है तो देखते हैं क्या होता है ठीक है क्या आता है रीडिंग में तो स्टार्ट करते हैं तो गाइस यह जैनल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के resonate करे हो सकता है ना करे लेकिन ये specially twin flame और soulmate connection वालों के लिए है और timeless है ये reading जब भी भी आपको ये reading मिलती है आप देख सकते हैं आपको help करेगी ठीक है चलिए start करते हैं और देखते हैं क्या आता है सबसे बहले आपके partner के लिए मैं कार्ड निकाल हूँ कि उनकी life में क्या हो रहा है फिर वा आपके बारे में क्या सोच रहे है okay memories of love इसिक्स of cups कार्ड है soulmate कार्ड होता है okay disruption disruption okay patience trap and fears yeah अभी भी आपके partner की life में कुछ challenges है financial crisis है और अभी भी यह stable नहीं हुए है अपनी life में कोशिश तो कर रहे हैं ऐसी बात नहीं है कोशिश नहीं कर रहे है लेकिन disruption and trap and fear मुझे आपके clear बता रहा है कि अभी किसी situation किसी conditions में फसे हुए है और यह person निकलने की पूरी कोशिश भी कर रहे है यहां से ऐसा नहीं कि निकलने की कोशिश नहीं कर रहे है अपना hard work भी कर रहे है पूरी हिम्मत के साथ प्लान बना रहे हैं कि क्या यह ऐसा कर सकते हैं कि आपने future को ठीक करने के लिए कर सकते हैं disruption किसेने किसी चीज में फसे हुए हैं हो सकता है जिसे आप twin flame connection में हैं आपके partner obviously आपके साथ twin flame connection में हैं और जिस तरीके से आपने अपनी लाइफ में hardship देखी है आप भी कितनी चीजों में बंदे हुए थे लेकिन आपने भगवान का साथ पकड़ा और definitely उन्होंने आपको इस चीजों से निकाला है तो आपके partner की awakening हो रही है आप इनकी बारी है कि यह किस तरीके से इन चीजों से निकल कर भार आएंगे अपने आपको एक better place पर लेके जाएंगे यह जो tension worries, depression, anxiety में जो गिरे हुए है यहां से यह भार आएंगे ठीक है तो यह कोशिच पूरी-पूरी कर रहे है और इतने पूरे वक्त में भी यह person आपको भूल नहीं पा रहे है memories of love आपके साथ बिताय हुआ हर एक पल इस person को याद है हर एक बात याद है आपको miss करते हैं, आपको याद करते हैं ठीक है? और आपके साथ एक strong connection feel करते हैं इस person को पता है, इसको patience रखना पड़ेगा चीज़े एकदम से नहीं होगी लेकिन धीरे-धीरे चीज़े ठीक हो जाएगी patience है तो it means यह positive भी है definitely काफी चादा optimistic है connection को लेकर, अपनी situation को लेकर इसको पता है कि एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा तो यह अच्छी बात है, अगर यह इस तरीके से सोच रहे हैं, लेकिन फिर भी अभी इसको time की जरुरत है इसको time दो guys, जल्दबाजी मत करो इसको time दो, इसको chase मत करो क्योंकि अगर आप इसको इस condition में chase करोगे तो फिर इसको और tension मिलेगी आपसे irritate हो जाएंगे और आपको हो सकता है, ब्लॉक कर दें, आपसे कभी बात ना करें तो जो distance अभी इतना है, वो इतना हो जाएगा ठीक है, इसलिए इसको chase मत करो, अभी इसकी situation ऐसी नहीं है इवन कि आपको miss करते हैं, आपको याद करते हैं, आपके लिए प्यार है लेकिन फिर भी इसको time की जरुरत है इसको इसके हालातों पर छोड़ दो, आप क्या कर सकते हो आप manifestation कर सकते हो, इस person के लिए prayer कर सकते हो आप ये चीज़े कर सकते हो, अपने hand से बट इसको disturb मत करना, message, call बगरा करके base chakra, ये आपके लिए card निकाल रही हूँ, मैं आपके लिए क्या सोचते हैं आपके partner material harvest authority and sacral chakra, definitely इस person को आपके पास आना है no doubt, लेकिन इस person को ये कैसे आएंगे जब ये आपको यही बोलने की कोशिच कर रहे हैं कि इनको कुछ इसको अपनी life में emperor बनना है, इसको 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 अपनी healing पर काम कर रहे हैं अपने कुछ को personal growth के लिए ठीक है, professional life इसकी अच्छी हो जाए, इसकी personal life भी अच्छी हो जाए, इसको peace मिले, काम मिले, material harvest, इसके पास enough चीजे हो के survive कर सके, इसके पास peace हो, तभी ए परसन आपके पास आएंगे, इसको authority यानि की कुछ, एक emperor की position इसको हासिल करने है अपनी life में, जिसके लिए इसने काफी patience रखा हुआ है, तो अगर आप इसके साथ cooperate कर सकते हैं, तो आप इसका wait कर सकते हैं, otherwise, पहली बात, अगर आप soulmate twin flame connection में, आपका move on करने का मन नहीं करेगा, क्योंकि आपको भी पता है, soulmate or twin flame, जो भी लोग इस connection में होते हैं, उनको पता होता है, जर्नी easy नहीं होती है, लेकिन ये प्यार सच्चा होता है, feeling सच्ची होती है, दिल से होती है, चाहे बात हो रही हो या नहीं हो रही हो, सोचो अगर आप अभी separation में हो, आपके partner आपको इतना सा भी भाव दे नहीं रहे हैं, आपसे बात नहीं कर रहे हैं, आपसे गुस्सा है, जबकि आपकी कोई गल्ती भी नहीं है, ठीक है, फिर भी कितनी respect है आपके दिल में, एक divine feminine कभी भी अपने divine masculine की disrespect नहीं कर सकती, हमेशा उसके दिल में respect होगी, प्यार होगा, ठीक है, क्यों है ये सब कुछ, क्योंकि आपका soul connection है, आप divine counterpart है, आप जन्मों जन्मों के साती है, इसलिए आपको पता है कि थोड़ा हालात थोड़े मुश्किल हैं, लेकिन ये हालात ठीक होंगे, और आप दोनो एक हो जाएंगे, हमेशा हमेशा के लिए, आप जितने जिस तरीके से positive हैं, optimistic हैं, उसी तरीके से आपके partner भी आपके लिए ऐसा ही सोचते हैं, ठीक है, लेकिन इनको ये connection intense लगता है, तो इस वजा से ये थोड़े घबराए हुए हैं, और आपको ignore करने की कोशिश कर रहे हैं वो चीज इसलिए हुई क्योंकि आपको pain देना था ताकि आप change लेकर आ सकें, आप एक better person बन सकें, अब इस person को मिल रहा है pain, ठीक है, लेकिन आप फिर भी इसको pain नहीं दोगे, pain इसको किस ने दिया, angel ने दिया, universe ने दिया, और अब इसकी awakening शुरू होगी, और इसको पता ह आपके साथ connection strong है, इसने patience रखा हुआ, यह अपना काम कर रहे है, निक करने दो, इनको बस disturb मत करना, इनको disturb in the sense कि बार बार एक लगातार messages करना और यह reply कर भी नहीं रहे है, तो फिर आप गलत कर रहे है, call message करते जाना करते जाना तो यह गलत है, अगर इनकी तरफ से कोई भी सीख लियाना तो उसकी victory हो सकती है, चिक है, चलिए देखते हैं आप दोनों की mutual energy क्या है, एक दूसरे के लिए, let's see, चोब वैंड्स, अट्रैक्शन बहुत जादा फील कर रहे है, एक दूसरे के लिए आप दोनों, seven of souls, लेकिन action लेने से डर रहे हो, दोनों ही, trust अभी थोड़ा काम है एक दूसरे पर, कि यह चीज ठीक भी है या नहीं है, ठीक है, दो कार्ट्स आ गए, ace of pentacles and queen of cups, लेकिन फिर भी आप दोनों एक दूसरे के साथ new beginning चाहते भी हो और डर भी रहे हो, यहाँ पर कुछ ego issue भी है, पहले आप, पहले आप, कुछ इस तरीके से भी है, but don't worry, आप patience रखे, चीज़े अपने आप universe आपकी help करेंगे, चीज़े अपने आप ठीक होंगी, ठीक है, and strength, strength दोनों ने बनाई हुई है, दोनों एक दूसरे के लिए feelings रखते हो, emotionally भी, रोमेंटिकली भी, लेकिन यहाँ पर problem है, कि थोड़े से trust issues अभी है, देखो यहाँ तो खुद पर ही trust नहीं है, कि अभी आप पूरे तरीके से 100% ready हैं इस union के लिए, आपको भी शायद कुछ ना कुछ कमी अपने अंदर दिख रही है, आप उसको पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं, otherwise यहाँ emotional connection है, दोनों एक दूसरे को कुछ ना कुछ offer, support करना चाहते हो, आपको बस यही है कि अभी trust थोड़ा सा कम है, खुद पर भी, पार्टनर पर भी, और जब ही trust पूर तरीके से बिल्ड हो जाएगा, तब आप इनको कुछ भी कहना, ठीक है, तब तक के लिए अपनी strength बना के रखिए, आपके partner ने भी अपनी strength बनाई हुई है, चलिए next action देख लेते हैं, क्या लेंगे आपके partner, क्या next action हो सकता है, आपके partner का, let's see, oh wow, two of cups, two of cups, next action, okay, and three of cups, तो मुझे लगता है आप दोनों का union हो जाएगा, ठीक है, और celebration, date वगड़ा भी start कर दोगे आप दोनों, यह चीज होगी, guys, यह चीज होगी, किसी के लिए जल्दी, किसी के लिए फोड़ा सा late, बच होगी, page of vans, message, call, सब यही start कर देंगे, इनी की तरफ से आपको message आएगा, don't worry, how much, क्योंकि यह आपके बना बहुत अकेला feel करेंगे, और आपको बहुत miss करेंगे, इसलिए यह चीज होगी, and five of cups, definitely आपको miss करेंगे, और फिर यह आपके साथ यह two of cups share करेंगे, ठीक है, तो तब तक के लिए आप wait कर सकते हैं, आप विलकुर optimistic रहिए, आपको फिक्र करने की जरुरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि यह अब और ज़्यदा secret नहीं रख पाएंगे अपने अंदर, जो चीज इसके दिल में है आपके लिए यह बोलेंगे वो बाते, ठीक है, यह तब तक के लिए balance बना के चलिए, ठीक है, यह message है आपके पार्टनर की तरफ से, आप देखिए, बड़न देख से passion ignited, देखा आपने, ट्रिपल वन, ट्रिपल वन आया है यहाँ पर, यह आपके लिए बहुत passionate है, आपके लिए romantic feelings हैं, और यह आपका spiritual connection है, no doubt, आप अपने connection पर believe रखिए, यह connection ठीक हो जाएगा, इस connection में hope है 100%, ठीक है, चलिए, मैं आपके लिए कुछ guidance देख लेती हूँ जल्दी से, एंजल आपसे क्या कहेंगे, इस connection के regarding, appreciation, आप कुछ ऐसा करिए कि आपको appreciation मिले, लोग आपको admire करें, ऐसा कुछ कीजिए आप, archangel, Gabriel आपके साथ हैं, आपके साथ हैं, अपनी strength बना के रखिए, ठीक है, archangel, Gabriel आपके पार्टनर का throat chakra open करने में help करेंगे, आपको support करेंगे ताकि आप हमेशा give up ना करें इस connection में, और positive रहने की कोशिश करें, बाकि आपको क्या करना है, आपको appreciation लेना है लोगों से, वो कैसे मिलेगा आपको, जब आपको ऐसा करके दिखाएंगे, लोग आपको admire करें, आपको appreciate करें आपके काम को, ठीक है, कुछ ऐसा आपको करना है, तब आपकी energy बहुत high हो जाएगी, और definitely आपके partner अपने आपको रोक नहीं पाएंगे, ठीक है, और ये चीज़े होगी, आपका union होगा, 100% होगा, लेकिन आपको थोड़ा सा patience रखना पड़ेगा, patience बहुत important है, यहाँ पर, इस connection में जो patience रखना सीख जाएगा, उसका सच में बेड़ा पार हो जाएगा, means उसको success मिल जाएगी, इस connection में, ठीक है, तो I hope कि आपको कुछ समझ आया होगा, इस connection में, और definitely ये reading आपके लिए helpful रही होगी, तो अगर ऐसा है, तो आप चैनल को subscribe कर देना, वीडियो को like कर देना, अभी के लिए पर इतना है guys, bye, take care,